हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही आसान और एकदम नए नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम बचे हुए आटे और घर में रखे हुए कुछ चीज़ों से बनाकर इसे तैयार करेंगे। और ये खाने में बहुत ही चटपटा और क्रिस्पी है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लिए हैं बचा हुआ आटा। सुबह में रोटी बनाने के लिए जब आटा गूँथे थे ना, तो उसमें से तीन से चार रोटी के आटा बच गया था, तो इसको ढककर हम फ्रिज में रख दिए थे। और अभी शाम में हमें कुछ चटपटा और क्रिस्पी खाने का मन कर रहा था, तो मैंने फ्रिज खोलकर देखी हूँ तो फ्रिज में आटा रखा था। तो मैंने सोचा कि चलो इसी आटा से कुछ नया और चटपटा और क्रिस्पी नाश्ता बनाती हूँ जो घर में सभी को पसंद आएगा। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो अब हम इस आटा को चकले के ऊपर रखकर इसको एक बार इस तरह से हाथों से अच्छे से मसल लेंगे, यानी कि इसको इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए आटा बिल्कुल सॉफ्ट है। तो अब हम इस आटा को दो पार्ट में बांट लेंगे, यानी कि इसका दो लोई बना लेंगे। एक लोई को अभी हम साइड में रखेंगे और एक लोई को हथेली पर रखकर इस तरह से घुमाते हुए इसे हम इस तरह से टिक्की के शेप दे देंगे। और अब हम इसे चकले के ऊपर रख लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे। सूखा आटा लगाकर बेलने से ना ये बेलन में बिल्कुल भी नहीं चिपकता है, बहुत ही अच्छे से बेल जाता है। तो जैसे हम नॉर्मल रोटी बेलते हैं ना, उसी तरह से इसे बेल लेना है रोटी के तरह ही। तो यहाँ पर हम बड़े साइज के लोई लिए थे, इसलिए रोटी यहाँ पर हमारा बड़ा बनेगा। तो ये देखिए रोटी को हम बेल लिए हैं और अब हम यहाँ पर ले लिए हैं एक गिलास। आप यहाँ पर एक गिलास या कटोरा कुछ भी ले सकते हैं जो आपके पास है। और इस तरह से इसको हम गिलास से छोटे-छोटे इसका पूरी कट कर लेंगे। आप एक-एक लोई बनाकर भी पूरी बेल सकते हैं, लेकिन इस तरह से एक बार में ढेर सारा पूरी बन जाता है। और अब हम इसे कट करने के बाद इसका जो एक्स्ट्रा आटा है उसको हटा लेंगे और इसको हम फिर से दूसरे लोई में मिलाकर बेल लेंगे। अभी इसको हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ, ये देखिए बहुत ही अच्छे से पूरी बनकर तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम बाकी सभी पूरी को बनाकर पहले तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इस नाश्ता को बनाना बहुत ही आसान है। ये देखिए सभी पूरी को हम बनाकर एक प्लेट में रख लिए हैं और इसको लेकर हम चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम एक तावा रखे हैं और गैस के फ्लेम मीडियम रखे हैं। तावा गर्म हो गया है तो अब हम इस पूरी को एक एक करके इस तावा में डाल लेंगे। जितना एक बार में तावा में आ सकता है उतना पूरी डाल लेना है। और डालकर गैस के फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको पकने देंगे। थोड़ा पकने के बाद इसको हम एक एक करके पलट लेंगे। जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, उसी तरह से इसे पकाना है। इसमें तेल बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे, बिना तेल लगाए हुए बनाएंगे, जैसे रोटी बनाते हैं उसी तरह से। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से फूल गया है। तो अब इसको हम थोड़ी देर बाद फिर से एक एक करके पलट लेंगे। और ये देखिए इस साइड ये बहुत ही अच्छे से पक गया है और फूल गया है।
तो ये देखिए आपको मैं दिखाती हूँ, दूसरे साइड से भी ये अच्छे से पक गया है। तो अब इसको हम एक एक करके एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी पूरी भी हम सेक लेंगे। तो ये देखिए सभी पूरी को हम सेक लिए हैं और इसको अब हम साइड में रख देते हैं और आगे के तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम दो आलू ले लिए हैं, उबला हुआ मीडियम साइज़ के आलू है। आलू को ठंडा होने के बाद इसका हम छिलका निकाल लिए थे और अब हम इस आलू को मैश कर लेंगे। आप इसे मैशर के मदद से या ग्रेटर के मदद से या हाथों से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन आलू के बड़ा टुकड़ा नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए आलू को हम अच्छे से मैश कर लिए हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। हरा मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे एक मीडियम साइज़ के बारीक कटा हुआ प्याज। और अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच सौंफ। सौंफ को हम हल्का दरदरा कूट लिए थे। सौंफ से बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें हम डाल दिए हैं ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च पाउडर। और चटपटा टेस्ट के लिए इसमें हम आधा छोटा चम्मच चाट मसाला डाल दिए हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं। और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा। और अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अनुसार ही डालिएगा। और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ इसमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया पत्ता डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और देखने में भी अच्छा लगता है। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से हाथों से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसे चम्मच से भी मिला सकते हैं, लेकिन इसे अच्छे से मिलाना है ताकि मसाला का जो फ्लेवर है इस आलू के अंदर तक चला जाए। और ये देखिए इसको हम अच्छे से मिला लिए हैं और चटपटा सा स्टफिंग हमारा आलू के बन के तैयार हो गया है। और यहाँ पर जो पूरी अभी हम बना के रखे थे उसमें से एक पूरी हम ले लेंगे। और अब हम आलू के मसाला इस तरह से चम्मच में उठाएँगे और पूरी के ऊपर इस तरह से अच्छे से लगा लेंगे। तो यहाँ पर भर के पूरी के ऊपर आलू का मसाला यानी कि अच्छे से लगाइएगा ताकि खाने में इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो इसी तरह से हम सभी पूरी के ऊपर अच्छे से आलू के मसाला लगा लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आलू के स्टफिंग हम सभी पूरी के ऊपर लगा लिए हैं अच्छे से। आपको मैं उठाकर दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह से। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और आगे के तैयारी कर लेते हैं। और अब हम यहाँ पर ले लिए हैं एक बड़ा सा बाउल और इसमें हम डाल लेंगे आधा कप गेहूँ के आटा। आप गेहूँ के आटे के जगह पर बेसन भी ले सकते हैं और साथ में ही नाश्ता को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम डाल लिए हैं दो चम्मच चावल के आटा। आप इसके जगह पर इसमें अरारोट भी डाल सकते हैं। और अब इसमें हम डाल दिए हैं आधा छोटा चम्मच कूटा हुआ लाल मिर्च यानी कि चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच अजवाइन डाल दिए हैं, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिए हैं और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता इसमें डाल दिए हैं। और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इस तरह से मिलाते हुए इसका हम घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो जैसे हम पकौड़े के लिए घोल बनाते हैं ना, उसी तरह से इसका घोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए घोल के कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरह से होना चाहिए। तो घोल तैयार हो गया है। तो अब हम यहाँ पर जो पूरी अभी रखे थे ना स्टफिंग लगाकर आलू के, उस पूरी को लेंगे और इस तरह से अच्छे से घोल में डीप कर लेंगे। और घोल में डीप करने के बाद यहाँ गैस पर हम एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए पहले से रख दिए थे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इस पूरी को हम सावधानी से तेल में डाल लेंगे। और इसी तरह से सभी पूरी को हम एक एक करके घोल में डिप करेंगे और इसको हम तेल में डालते जाएंगे। जितना एक बार में तेल में आ सकता है उतना डाल लेना है। और पूरी को तेल में डालते समय ध्यान रखना है, जिस साइड आलू लगाए थे पूरी में उस साइड को नीचे की तरफ डालिएगा, नहीं तो पूरी आपको फटने लगेगा। तो इसी तरह से इसे डालने के थोड़ी देर बाद इसको हम एक एक करके पलट लेंगे। डालते ही नहीं पलटना है। गैस के फ्लेम मीडियम टू हाई रखना है, लो नहीं रखना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको अलटते पलटते हुए सभी साइड गोल्डन कलर आने तक यानी क्रिस्पी होने तक पका लेना है। तो ये देखिए इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है, क्रिस्पी हो गया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं और इसी तरह से हम बाकी सब बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।